नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel Khao Banao Kitchen में। दोस्तों, हम चाय तो सुबह शाम पीते ही हैं और जब हम चाय पी रहे होते हैं तो उसके साथ कुछ हल्का फुल्का सा नमकीन हम लेते ही रहते हैं और ये नमकीन हम अक्सर बाज़ार से ही लाकर खाते हैं। तो लीजिए, आज मैं ऐसी ही चाय के साथ खाने वाली एक चटपटी और खस्ता सी नमकीन की रेसिपी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, वो है Chay Papdi. तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। तो पापड़ी बनाने के लिए सबसे पहले लेंगे हम एक बड़े मुंह का बाउल और उसमें डालेंगे हम डेढ़ कटोरी बेसन। बेसन हमने वज़न में 250 ग्राम लिया हुआ है और इसके अंदर हम डालेंगे पौना कटोरी मैदा जो कि वज़न में 50 ग्राम है और वन फोर्थ कटोरी हम सूजी डालेंगे, वज़न में ये 25 ग्राम है। इन सारी ही चीज़ों को हम पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे थोड़े से मसाले। तो सबसे पहले हम कलर के लिए Haldi Powder डालेंगे एक चम्मच। इसके साथ ही हम एक चम्मच जीरा डाल देंगे साबुत और डालेंगे एक चम्मच Red Chilly Powder. इसके बाद हम एक चम्मच कुटी हुई काली मिर्च डाल देंगे और एक पिंच के बराबर में हींग डालेंगे, वन फोर टीस्पून डाल देंगे Red Chilly Flakes और थोड़ी सी Kasturi Methi डालेंगे, एक चम्मच क्रश्ड करके अजवाइन डाल देंगे। इसके बाद हम इसके अंदर डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। तो इस तरह से हम नमक डाल लेंगे। इसके बाद हम डालेंगे इसके अंदर दो चम्मच सफ़ेद वाली तिल और साथ ही में सारी चीज़ों को हम खूब बढ़िया से पहले मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद सारे मसाले बेसन और मैदे के अंदर खूब अच्छे से मिला लेंगे। जो सूजी हमने डाल रखी है इससे पापड़ी बहुत ही ज़्यादा करारी Crispy बनके तैयार होगी। तो अब इसके अंदर हम एक होल कर लेंगे बीच में और हमने लिया हुआ है आधा कटोरी देसी घी पिघला करके। तो इसके अंदर हम देसी घी का मोयन लगाएंगे जिससे कि पापड़ी का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। आप चाहें तो इसकी जगह पर तेल भी यूज कर सकते हैं, लेकिन देसी घी का इस्तेमाल करने से मोयन में बहुत अच्छा आएगा। इसे आप बेशक छानें तेल के अंदर ही, इसे मैं भी तेल में ही फ्राई करूँगी। इन सारी चीज़ों को हम खूब अच्छे से मोयन को मिक्स करेंगे, बिल्कुल ही दबा दबा करके, जिससे सारी चीज़ें खूब अच्छे से मिक्स हो जाए। तो मोयन मेरी खूब अच्छे से मिक्स हो गई है। अब इसके बाद हम इसके अंदर एक होल बना करके थोड़ा सा पानी डालेंगे। पहले हम बहुत कम ही पानी डालेंगे बेसन के अंदर। बेसन का डो बहुत जल्दी ढीला होने लगता है, तो इसलिए हम बिल्कुल ही इसमें कम कम पानी डालेंगे ज़रूरत के हिसाब से, क्योंकि इसका हमने सख्त डो बनाना है। तो इस तरह से हम थोड़ा-थोड़ा ज़रूरत होगी तो इस पर थोड़ा-थोड़ा पानी इस तरह से स्प्रिंकल करते हुए इसका डो लगाएंगे। बिल्कुल ही सख्त सा डो इसका हम तैयार करेंगे, जैसे कि हम पूड़ी वगैरह का करते हैं, थोड़ा सा टाइट।
तो मेरा डो थोड़ा सा टाइट है तो इस पर हमने थोड़ा दो चम्मच पानी और डाल लिया हुआ है। इस तरह से हम इसे दबाते हुए खूब बढ़िया से इसका हार्ड सा डो तैयार कर लेंगे। तो मेरा डो खूब अच्छे से तैयार हो गया है। अब हम इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे ढक कर के एक साइड में। तो 10 मिनट बाद मेरा डो अच्छी तरह से सेट हो गया है। तो अब हम इसे फिर से एक बार मसल लेंगे। इसे हम चकले पर रख करके खूब अच्छी तरह से थोड़ा सा ज़ोर लगाते हुए खूब बढ़िया से इसे मसल मसल लेंगे इस तरह से। इसके बाद हम इसकी बड़ी बड़ी लोई सी तोड़ लेंगे, क्योंकि हमने इसकी बड़ी बड़ी रोटी सी बनानी है, जिससे कि एक बार में कई कई पापड़ी बन के तैयार हो जाए। तो इसलिए हम इसकी बड़ी बड़ी लोई ही बनाएँगे। तो अब हम एक बड़ी लोई को लेते हुए इस तरह से इसे थोड़ा सा मसलते हुए इसे बेलेंगे। इससे बेलने में थोड़ा सा ज़ोर लगेगा क्योंकि डो थोड़ा सा हार्ड है, तो इसे हम बगैर कुछ लगाए ही इस तरह से बेल लेंगे, क्योंकि हमने इसमें मोयन थोड़ा अच्छी तरीके से डाला हुआ है तो ये अपने आप ही बढ़िया से बढ़ती जाएगी। इसमें आटा या तेल लगाने की ज़रूरत नहीं होगी। तो इस तरह से हम इसे काफ़ी बड़ा बेल लेंगे। मैं दिखा रही हूँ, जितनी पतली हम रोटी बेलते हैं उससे थोड़ा सा मोटा हम इसे रख, रखेंगे। इसके बाद हम इसे लेंगे एक फॉक और फॉक से पूरी ही रोटी में हम इस तरह से छेद कर लेंगे। अगर आपके पास फॉक ना हो तो आप चक्कू से भी छेद कर सकते हैं। अगर हम इसके अंदर छेद नहीं करेंगे तो ये पापड़ी करारी नहीं बनेगी, ये पूड़ी की तरफ फूल जाएगी, इसलिए इसके अंदर छेद करना ज़रूरी होता है। तो हमने दोनों ही साइड पलट करके इस तरह से हम इसके अंदर छेद कर लेंगे। इसे छेद करने के बाद हम इसे बिल्कुल ही बराबर साइज में इसकी पूड़ियाँ सी काटेंगे। तो इसके लिए आप चाहें तो इसे ग्लास से कट कर सकते हैं और नहीं तो किसी डिब्बी के ढक्कन से इसे एक रंग का इस तरह से काट लेंगे। डिब्बी के ढक्कन से काटने पर ये बिल्कुल ही बाजार जैसी साइज वाली निकल के आएगी। तो इसलिए हमने इसे डिब्बी के ढक्कन को इस तरह से रख के इसे दबा दबा करके हम एक बार में आठ से दस तैयार कर लेंगे। आप चाहें तो इसकी रोटी को प्लेटफार्म पे ही बढ़िया से बड़ी बड़ी सी बेल लेंगे तो एक बार में ये दस से पंद्रह पूड़ियाँ सी बन जाएँगी। तो अब हम इसकी साइड को इस तरह से निकाल लेंगे और जो आटा हमने इस तरह से निकाला हुआ है इसकी हम दोबारा फिर से बेल के इसकी इस तरह से पुड़िया सी तैयार कर लेंगे। तो हम एक बार में ही अपने सारे ही डो की पूड़ियाँ से बेल के तैयार कर लेंगे, जिससे इसे फ्राई करने में आसानी हो। अगर हम थोड़ी थोड़ी सी छानेंगे और थोड़ी थोड़ी बेलेंगे तो ये <clears throat> इसमें बहुत टाइम लग जाएगी। तो हमने इसे एक बार में ही सारी इसकी पूड़ियाँ बेल के इसको रेडी कर ली हुई है और इसे हम एक बार में ही सारी की सारी फ्राई कर लेंगे। इस तरह से ये जल्दी से बन के तैयार हो जाएगी। तो हमने दूसरी साइड अपनी आँच पे, मीडियम आँच पे तेल को खूब बढ़िया से गर्म करके रखा हुआ है। हमने आँच तेज़ पे इसका तेल गरम नहीं करना है, बिल्कुल ही मीडियम आँच पे हमने इसे गरम किया हुआ है तेल। और एक एक करके हम इसके अंदर तेल में डालते जाएँगे। तो एक बार में हम अपनी कढ़ाई में उतनी ही पूड़ियाँ डालेंगे जितनी कि ये आसानी से अच्छी तरह से फ्राई हो सके। जब इसमें थोड़ा थोड़ा कलर आने लग जाए तो इसे हम पलट देंगे। अगर हम ढेर सारी पूड़ियाँ एक बार में डाल देंगे तो ये अच्छे से नहीं पकेगी, Crispy नहीं हो पाएगी। कुछ पकेगी, कुछ नहीं पकेगी, ऐसे हो जाएगी। तो इसलिए हम इसमें एक बार में उतनी ही डालेंगे जिससे कि खूब अच्छी तरीके से ये फ्राई होने के लिए इसे जगह मिल सके। तो मैं दिखा रही हूँ इसका और भी कलर थोड़ा इसमें आ गया है। तो इसे हम अलटते पलटते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक इसे फ्राई करेंगे। जब ये अच्छे से Crispy हो जाएगी तो तेल के अंदर बबल आने कम हो जाएँगे। मैं दिखा रही हूँ मेरे तेल के अंदर बबल बिल्कुल ही कम सा हो गया है। तो ये अच्छे से पक चुकी है, फ्राई हो गई। तो अब हम इसे धीरे धीरे करके इसका एक्स्ट्रा तेल निकालते हुए इसे बाहर निकाल लेंगे। तो लग रही है ना बहुत ही बढ़िया और Crispy. तो जब घर पर ही इतना बढ़िया नाश्ता हम तैयार कर सकते हैं तो हम इसे बाहर से क्यों लाएं। तो इस तरह से हम अपनी बाकी की बची हुई भी मठरी तैयार कर लेंगे। तो इस तरह से हम दोबारा भी दूसरे बैच को इस तरह से एक एक करके इसे अपने तेल में डाल लेंगे। हमने एक बार में बेल के तैयार किया हुआ है तो इसलिए इसे छानने में कितनी आसानी हो रही है। तो जब हम इसे तेल में डालेंगे तो ये अपने आप ऊपर को आ जाएगी, अगर हम थोड़ी थोड़ी डालेंगे तो। और अगर हम ज़्यादा डाल देंगे तो ये इस तरह से ऊपर नहीं आ पाएगी। तो इसलिए हम इसे उतनी ही डालेंगे फ्राई करते वक्त जितनी कि ये अच्छे से फ्राई हो सके। बस हमने इस बात का ध्यान रखना है। और तेल को हम बिल्कुल ही मीडियम गरम रखेंगे, बहुत तेज़ नहीं आँच को रखेंगे, नहीं तो ये जलने से लग जाएगी और करारी नहीं हो पाएगी। तो बिल्कुल ही सेम तरीके से जैसे कि हमने पहला वाला बैच तैयार किया हुआ था, उसी तरीके से हम बाकी के सारे ही तैयार कर लेंगे। तो बहुत ही Crispy इसी तरह से बाकी बचे हुए भी हम तैयार करेंगे। कितनी बढ़िया सी Chay Papdi बनके तैयार हुई है।
तो दोस्तों, जब भी हम चाय पीते हैं तो कुछ चटपटा सा साथ में हल्का फुल्का सा खाने को मिल जाए ऐसा मन कर रहा होता है, या बीच बीच में छोटी मोटी भूख लगी हो तो भी कुछ हल्का सा खाने का मन करे तो इस तरह से हम इसे बना करके तैयार कर सकते हैं और इसे हम महीनों स्टोर करके खा सकते हैं। आप इसे सुबह शाम चाहें तो चाय के साथ सर्व कर करें या फिर मेहमानों को मिठाई के साथ एज ए नमकीन की जगह पर सर्व कर सकते हैं, या फिर चाहे तो अचार के साथ में सफ़र में ले जा कर के भी खा सकते हैं। ये टेस्टी होने के साथ ही क्रिस्पी भी बहुत बनती है। इसे बच्चे बड़े सभी बड़े ही पसंद से खाते हैं। आप चाहें तो इसे टोमेटो केचप के साथ भी खा सकते हैं या फिर हरी चटनी, अचार, ये सभी चीज़ों के साथ खाने में उतनी ही अच्छी लगेगी। चाय के साथ तो आप इसे यूँ ही खा सकते हैं। अगर मसाले वाली पापड़ी खानी है तो उस पर हम कुछ मसाले घर में जो मौजूद होते हैं उन्हीं से इसे चटपटा भी बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम अपनी पापड़ी को एक प्लेट में डाल लेंगे। अब हम एक छोटे बाउल में लेंगे हाफ टी स्पून काला नमक, हाफ टी स्पून भुना जीरा पाउडर, हाफ टी स्पून सादा नमक, हाफ टी स्पून लाल मिर्च का पाउडर और हाफ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर लेंगे। साथ ही में एक चम्मच अमचूर का पाउडर मिक्स करेंगे। इसके साथ ही में हाफ टी स्पून हम रेड चिली फ्लेक्स मिक्स करके इन सारी चीज़ों को मिक्स करते हुए हम इसका पाउडर बना के इसके ऊपर डाल लेंगे। तो ये लीजिए, मसाले वाली पापड़ी भी बनकर तैयार है गर्मा गर्म चाय के साथ। आज की रेसिपी आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूरी कमेंट करके बताएँ। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.